ग्यायर व्यृबिर, यो छूरावि तस बचकर 59 minute आखे बन करदेपि धीमी धीमी सांस भीतर और धीमी धीमी सांस बाहर ध्यान हमारा आती जाती सांसों की ओर दुरलब सांसे हैं ये जो रात को सोय थे उन में से कितने तो आज उठे ही नहीं है हम उठे हैं इन सांसों की देन है और उसका धन्यवाद है एक गहरी सांस ओम का उचारन ओम का उचारन करता हूं मैं वंदना नत्शिर बारम बार तुझे देव परमात्मन मंगल शिव शुबकार अंचली परमस्तक लिये विन्य भक्ति के सांग नमस्कार मेरा तुझे होवे जग के नाथ दोनों कर को चोड कर मस्तक गुटनेटे तुझे को हो पर नाम मम आदने भाईयो और भैनो आप सभी में विराजित उस सर्व शक्ति मान परमेश्वर को मेरा शत्य शत्य नमन गुरुदेव से प्राथना कि अपना आशिरवाद भरा हात मेरे मस्तक पर अखे और मा सरस्वती से निवेदन कि मेरे कंठ में विराजित हो ताकि प्रकरती जो संदेश नारायन जो संदेश मेरे माध्यम से आप तक पहुचाना चाहते हैं उसे मैं सही तरीके से आप लोगों तक पहुचा सकूँ नारायन नारायन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस सचसंग का उदेश क्या है सीधी सी सरल सी बात है कि हर व्यक्ति एक सहज, सरल सहज, सरल, सुन्दर, स्वस्त, सफल, संपन और सार्थक जीवन जीए याने की सेवन स्टार जीवन जीए इस भाव को, इस चाव को ध्यान में रखते वे इस सचसंग का आयूजन किया जाता है इस सचसंग में अच्छी अच्छी बातें आप तक कहानियों के माध्यम से विचारों के माध्यम से, सची घटनाओं के माध्यम से, कुछ प्रसंगों के माध्यम से, आप तक पहुंचाई जाती है, और उन अच्छी बातों का, आप नेमित प्रयोग कर, नेमित शब्द का फोकस करें, नेमित शब्द पर, उन बातों का नेमित प्रयोग कर, आप एक जी सकते हैं, इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए, आज के सत्र की शुरुवात करते हैं, आज का सत्र किस तरह होगा, आज का विश्य है, टॉपिक है, आत्ममिश्वास कैसे बढ़ाएं, या वील पावर कैसे बढ़ाएं, क्योंकि आत्ममिश्वास का डोज यदि अधिक हो जाता है, तो वो वील पावर में कनवर्ट हो जाता है, पर ओवर कॉन्फिदेंस और वील पावर में फर्क है, वो सब आपको साइन्टिफिक वेसे बताएगे, तो आज का विश्य है कि आत्मशक्ति किस तरह बढ़ाएं, तो पहला दो अध्याय टोटल में आप तक मौचेंगे, पहला अध्याय और बीच में छोटा सा अवकाश, अवकाश कैसे दो या तीन मिनट का, वो आप पर निर्भर करता है कि आप तीन मिनट लेते हैं, कि पांच मिन लेते हैं, बस उतरा ही मिलेगा, उस अवकाश में, इस पि वर्तन आया, वो थोड़े शर्दों में वो बातें आपको यहां आकर सब तक पहुचानी हैं, मैक्सिमम चार लोगों को मौका मिलेगा अपनी बात शेयर करने का, तो उसमें हमारे पास तीन तो पोलो है, मालू मैंना पोलो, और एक छपन करोड का लिफाफा है, तो जिसकी स सबसे बढ़िया शेयरिंग होगी, उसको चपन करोड का लिफाफा, मालू मैंना पचास का एक नोट उपर छे रूपिया, हाँ, और तीन पोलो, जिसकी शेयरिंग जैसे होगी, उसको, तीन से उपर शेयरिंग गई, तो चुनेंगे किसमें ज्यादा परिवर्तन आया है, उ और हमेशा के तरह मिस्टर राघव के माध्यम से, मिस्टर राघव कहते हैं, कि मेरा बेटा शिवा, न्यूस पेपर में छपी एक खबर पढ़ रहा था, और खबर इस प्रकार थी, कि दुनिया भर के अमीर लोगों ने, अपने धन में से, एक बहुत बड़ा हिस्सा, अपना धन दान देने वालों की लिस्ट में सबसे उपर नाम था, बिल गेट्स और बारन बफेट का, और इनकी देखा देखी, इनसे प्रेणा लेकर, और भी कई लोगों ने, अपने धन में से, एक बड़ा हिस्सा, परोपकार के लिए, दान में दे दिया, बिल गेट्स औ और बारन बफेट ने अत्रिक्त महनत की, इन्होंने क्या किया, इक डिनर का आयोजन किया, और दुनिया भर के अमीर लोगों को उसमें आमंतरित किया, और फिर एक मीटिंग रखी, और उनसे कहा, कि हम सब के पास प्रचूर मात्रा में धन है, अकूत मात्रा में हमारे पास अब जरा सा सोचिए कि आपको अपने लिए कितने धन की आवशकता होगी, कितना खा लोगे, कितना पहन लोगे, आपको अपने लिए कितनी आवशकता होगी, आपको अपने परिवार के लिए कितनी आवशकता होगी, और और भी थोड़ा सातरित निकाल लीजिए, तो उसक के बाद जो धन बचेगा क्योंकि अकूत धन है जो धन बचेगा उसका आप क्या करेंगे चरह इस पर सोचें और इस मीटिंग का नतीजा ये रहा कि उस मीटिंग के दौरान ही फेस्बुक के CEO ने और अजीजी प्रेम जी ने अपने धन में से एक बहुत बड़ा हिस्सा परोपकार के लिए दान मिले दिया और भी लंबी लिस्ट थी लिस्ट बन गई दान दाताओं की और खासियत ये थी उसके अंदर कि ये सारा कुछ उन्होंने अपना कर्तव्य समझ क किया अपने मन से दान दिया किसी भी तरह की कानूनी प्रेशर नहीं था उनके उपर है रागाव कहते हैं कि जब ये सारी बाते अपने बेटे शीवा के मुझ से सुन रहा था ये बाते मेरे मन को छू रही थी कि कितने इंसानियत है इन लोगों में कि इन लोगों ने धन का म माना ही अपने जीवन का लक्ष नी समझा इससे इस धन को समाच को लोटाना भी एक लक्ष बना लिया इनोंने महनत की इनकी महनत नंग लाई और एक लंबी लिस्ट तयार हो गई दान दाताओं की और एक बहुत बड़ी रकम परोपकार के हिससे चली गई मेरे दिमाग में रागाव कहते हैं कि ये बाते चल रही थी और वो खबर पढ़कर जो ही मेरे बेटे शिवा ने निउस्पेपर नीचे रख था मेरे बगल में मेरा मित्रकेशव बैठा हुआ था वो जट बोल पड़ा कि कौनसी बड़ी बात है धन्दान में दिया तो उनक कि हमारे पास होता तो हम भी देते हमारे पास नहीं है तो कहां से दें रागाव कहते हैं कि सुनकर मुझे अच्छा नहीं लगा कि ये कहना कि हमारे पास नहीं है तो कहां से दें इस तरह हात जटक लेना जबकि मुझे अच्छी तरह पता है कि केशव के पास धन है पर नारा मन देने का है क्या रागव कहते हैं कि मेरे पिताजी हमेशा कहा करते थे कि ये मत कहो कि मेरे पास होगा तो दूंगा जितना है जैसा भी है देना शुरू करो आगे कहते हैं रागव कि जब से हमने इस प्रिथ्वी पर जनम लिया है हम दुनिया से लेते ही आए हैं हमें इतना स्वार्थी नहीं बनना है इसे लोटाना भी है हमें मैं और मेरा परिवार से उपर उठना होगा देना ये समाज को लोटाने का सबसे बड़िया तरीका है और देखिए हर धर्म में कहा गया है दान देने के लिए कोई भी धर्म अपवाद है क्या कि दान नहीं देना और दान को बहुत अधिक महत्ता दी गई है क्यों महत्ता दी गई है इसके रह्ष हमें जानने होगे कि क्यों दान पर इतना फोकस किया आता है और जब हम छोटे-छोटे होते हैं हम जब छोटे थे 50 साल पर हमारी दादी हा हम सोसे थे इतना एफट डाल रही हमको हाथ खिच-खिच कर लेकर जा रही क्यों नहीं अपने हाथ से बाढ़ देती पर अब जब बड़े हो गए हैं तब वो रहष समझ में आ रहे हैं कि क्यों वो हमारे हाथों से बटवाती थी खुद भी दे सकते थी ना इतना रोड क्रोस करके जाना हम लोगं का हाथ पकड़ना चार भाई बननों का फिर दिलवाना तो रहष समझ ही जरा कि दान देने के पीछे क्या रहष है पहला जब आप दान देते हैं आपको ये ऐसास होता है कि आप के पास भरपूर है क्यों क्योंकि आप जिसको देते हैं उसकी तुल्ला में निश्यत है कि आपके पास भरपूर है जब आपको ये एसास होता है कि आपके पास भरपूर है और ये एसास जब विश्वास में तबदील हो जाता है कि हाँ मेरे पास बहुत है तब आप सम्रिध्ध को अपनी और आकरशित करते हैं दूसरा पॉइंट आप अच्छे से जानते हैं कि जो कुछ हम देते हैं वो कई गुना लोट कर हमारे पास आता है नाराण शास्त्र कहता है कि ग्यारा गुना आता है दूसरे शास्त्र कहते हैं कई गुना आता है अब हम एकांत वास में थे कुछ साधियों के साथ उनका ये कहना था हमने जब उनसे शेर किया कि नाराणशासर कहता है कि हम एक देते हो ग्यारा वापस आता है वो बोलते हैं आप कन भर देते हैं और मन भर आपके पास आता है इतना difference है तीसरा पॉइंट आप जब देते हैं आपको अच्छा लगता है, इसका बहुत बड़ा साइन्स है, आपको अच्छा लगना, चौथा पॉइंट, आपको इस सोच कर, संतुस्थी होती है, कि जब किसी को जरुवत थी, मैं वहाँ पर था, चाहे मैं उस व्यक्ति को जानता ही ना हूँ, पांच्वाँ पॉइंट, आपको इस सोच कर, तसल्ली होती है, कि आपका कमाया वधन, एक सही जगह पर उसका उप्योग हो रहा है, राघव आगे कहते हैं, कि एक रिसर्च भी हुआ, क्या रिसर्च हुआ, कि लगभग सो व्यक्तियों को एक कमरे में शानती से बिठा दिया गया, और उनसे आखे बंद करने के लिए कहा गया, आखे बंद करने के थोड़ी देर बाद उनसे कहा गया, कि आखे उनकी बंद ही रहे, और उन्हें ये कल्पना करनी है, कल्पना करनी है, कि उनके पास एक बोरा अनाज है, और सामने लाइन लगी भी है लेने वालों की और वो अपने हाथों से वो अनाजदान कर रहे हैं कलपना करने कहा गया और इसके नतीजे ये निकले रागाव कहते हैं कि ब्रेन के जो खुशी के सेंटर थे वो एक्टिवेट हो गए तो उसके एक्टिवेट का क्या अशर होता है यह scientifically आपको बताएंगे और कई प्रकार के research होने के बाद यह साबित हुआ है कि जो व्यक्ति अपना समय, अपना धन, अपना सयोग दूसरों को देते हैं वे उनकी तुल्ना में जो नहीं देते, खुशी और संतुस्टता भरा जीवन जीते हैं जो व्यक्ति अपना समय, धन, सयोग दूसरों को देते हैं वो नहीं देते उनकी अपक्षा, खुशी और संतुस्टता भरा जीवन जीते हैं इनके भीतर जल्दी से निराशा प्रवेश नहीं करती क्योंकि भीतर भरा हुगा है अच्छाई भलाई करुणा तो निराशा को जगा किदर एंटर होने के लिए तो राखव कहते हैं कि अपने बच्चों में बच्चपन से ही आदत डाल दें देने की ताकि उनका सुभाव बन जाए देने का उने बताएं कि देने से खुशी मिलती है परिवार में दे कोई senior citizen है अपने बच्चों से गए कि अपने समय में से चाहे 5 मिन चाहे 10 मिन उस senior citizen के पास बैठे गरीब को खाना किला है, जो बुक्स उनकी बच्ची वी ए, एक्स्ट्रा है, वो दान में दे, कपड़े दान में दे तो अब ये पहला अध्या है हमारा पूरा, दो मिनट चेह ये, तीन मिनट चेह, चारी मिनट चेह, आपकी ख्वाइश है कि जो सत्संग में आपने सीखा, समझा, बीतर उतारा, यदि उस पर नहीं मितकारे किया है, तो क्या परिवर्तन आया है, थोड़े थोड़े शब्दों में फटा-फटा कि हमारा दूसरा अध्या आगे बढ़ सके